आप सभी दोस्तों का welcome एक नई वीडियो में। दोस्तों आज है संडे का दिन, हाजिर है आपके लिए एक नई वीडियो। तो दोस्तों आज हम चलते हैं nursery पे, जहां पे Moss stick के बारे में आपको दिखाएंगे कि Moss stick कैसे बनती है। तो दोस्तों इससे पहले हमने यहाँ पे दो वीडियो अपलोड की थी इस चैनल पे, जिस पे आपका सपोर्ट बहुत अच्छा मिला। तो दोस्तों तीसरी वीडियो आपके लिए हाजिर है Moss stick पे। तो आप Money plant के पत्ते अगर बड़े करना चाहते हैं तो यहाँ से Moss stick बाय कर सकते हैं। अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं तो आप होलसेल रेट पे भी यहाँ से Moss stick मंगा सकते हैं। तो आज की वीडियो में आप Moss stick बनते हुए देखेंगे कि कैसे बनती है। तो दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि nursery की बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आपको इसी चैनल पे देखने को मिलती है। और यहाँ का एड्रेस आपको इस वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा। तो दोस्तों आप चलते हैं अपने वीडियो के तरफ, और वीडियो को स्टार्ट होने से पहले एक लाइक जरूर कर दीजिए।
तो दोस्तों फाइनल हम nursery पे आ गए हैं, जय शिव nursery. यहाँ का एड्रेस नोट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर। तो दोस्तों अब यहाँ पे देख सकते हैं आप Moss stick बन रही हैं। तो दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखिए, सारी जानकारी आपको यहाँ की दी जाएगी। तो दोस्तों Moss stick अगर आप बाय करना चाहते हैं तो यहाँ पे दो रेट है, बारह रुपये फीट और दस रुपये फीट। बारह रुपये फीट आपको Moss stick मिलेगी, दस रुपये नारियल की। तो दोस्तों अगर आप ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा Moss stick मंगानी पड़ेगी। एक पीस आपके घर तक आने में उसका चार्ज, डिलीवरी चार्ज बढ़ जाएगा। तो दोस्तों अगर आप इसी रेट में लेना चाहते हैं तो आपको इस nursery पे आना पड़ेगा, या आप अगर बिजनेस करना चाहते हैं तो आप ज़्यादा मंगा सकते हैं, तो आपको यही रेट मिलेगी। तो दोस्तों अब देखिए Moss stick बनने का तरीका। तो दोस्तों देख सकते हैं एक जाली पे मोस रखी जाती है। दोस्तों ये मोस आपको सिर्फ पहाड़ों में मिलेगी, उत्तराखंड से ये आती है सौ रुपये किलो के हिसाब से। तो सबसे अच्छी Money plant के लिए मोस होती है Moss stick. तो दोस्तों आप जब भी कभी Money plant की Moss stick लें तो आपको यही लेनी है। दोस्तों ये घास एक होती है जिस पे अच्छे से इसको मशीन में बारीक कर लिया जाता है। उसके बाद फिर इसको जाली पे रख के इसको देख सकते हैं, ऐसे आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे, इसको ऐसे रोल किया जाता है जिससे ये जल्दी ख़राब ना हो जाली से। फिर उसके बाद इसे देखिए तार से सिलाई किया जा रहा है, तो आप देख सकते हैं। उसके बाद इस पे एक और नेट चढ़ाई जाएगी जो कि प्लास्टिक की रहेगी, तो अभी आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों ये Money plant को काफ़ी अच्छे से ग्रो करने देती है। दोस्तों Money plant हर कोई अपने घर में लगाना पसंद करता है। कहते हैं Money plant लगाने से घर में पैसों की बारिश होती है, तो ऐसा तो मुझे नहीं लगता है। बाकी आप कमेंट करके बताइए क्या ये बात सच है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं यहाँ पे इसी चीज़ का काम होता है।
तो अब देखिए यहाँ पे दूसरी बनाई जा रही है। तो अभी आपको दिखाएँगे कि ग्रीन नेट लगने के बाद कैसे होती है। तो दोस्तों अगर आप अपने Money plant में ये चीज़ को लगाते हैं तो उसकी अच्छी ग्रोथ होती है और जो उसके पत्ते होते हैं वो काफ़ी बड़े साइज़ के हो जाते हैं। दोस्तों Money plant को आपने ध्यान से देखे उसकी साइड रूट निकलती हैं। तो जो रूट इसके Money plant के स्टिक के अंदर जाती हैं, यहीं से वो फीडिंग लेती हैं, उनको नमी मिलती है। तो देख सकते हैं ये भाई अभी हमको दिखा रहे हैं कैसे ये पूरी तैयार होने के बाद Moss stick लगती है, जैसे कि आप मार्केट में देखते होंगे। तो ये देखिए, ये नेट होती है जो प्लास्टिक की होती है और इसको इस पे देखिए ऐसे करके लगा दिया जाता है। अब देख सकते हैं ये पूरी तरह से तैयार है। आपको मार्केट में कुछ इसी तरह की Moss stick मिलती होंगी देखने को। तो अब ये तैयार है। तो दोस्तों ये तीन फीट की है, तो बारह रुपये फीट के हिसाब से आप जोड़ लीजिए तीन फीट की कितने की हो गई है। दोस्तों अगर आप दस फीट पंद्रह फीट बनवाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे आके इनको ऑर्डर देना पड़ेगा, जो कि पंद्रह रुपये फीट के हिसाब से बनेगी। फिर तो आप अपनी स्पेशल भी बनवा सकते हैं यहाँ पे आके। यहाँ का एड्रेस तो आपको इस शुरू में ही वीडियो के मिल गया है। तो यहाँ देखिए नारियल की भी मिलती है जो कि दस रुपये फीट होती है। तो अभी हम आपको दिखाएँगे कि नारियल की स्टिक कैसे बनती है। तो अभी ये Moss stick बना रहे हैं, हम इनसे कहे हैं कि हमें एक नारियल की स्टिक भी दिखाई जाए बना के कि नारियल की कैसी होती है। तो इन्होंने बताया है कि सबसे बढ़िया जो होती है वो Moss stick होती है। तो आप जब भी अपने Money plant के लिए Moss stick लें तो वो मोस वाली लें। दोस्तों नारियल वाली जो स्टिक होती है उसकी बस यही एक नारियल वाली स्टिक में सिर्फ एक कमी होती है, उसमें पानी बहुत जल्द ही ड्राई हो जाता है, जो कि Moss stick में पानी होल्ड रहता है ताकि Money plant की जो रूट होती हैं उनको नमी मिलती रहती है। Money plant की दो जगह रूट होती है, एक नीचे के तरफ होती जो कि गमले में होती है और एक स्टिक के तरफ। तो स्टिक के तरफ ही Money plant अच्छे से ग्रोथ करता है, उसका पत्ता बड़े साइज का पत्ता होता है। तो जब तक उसे नमी नहीं मिलेगी तब तक आपके Money plant के पत्ते छोटे साइज के ही रहेंगे। तो अब हम आपको दिखाते हैं कि जो नारियल की रेशों की मन Moss stick होती है वो किस तरह की होती है। तो चलिए, ज़्यादातर नर्सरियों पे आपको यही स्टिक को कहेंगे Moss stick है नारियल की, पर देख लीजिए उसकी पहचान आपको हमको दिखा हम आपको दिखा रहे हैं ताकि आप एक पहचान लगा सके। देखिए ये सिर्फ नारियल से ही तैयार की जा रही है रेशों से। तो आप जब भी Moss stick ख़रीदें तो आप देख लीजिए कि उसमें कौन सी जो कि घास लगाई गई है, मोस लगाई गई है या नारियल की लगाई गई है। तो आप देख सकते हैं ये नारियल की है।
तो अगर आपको पसंद है नारियल की तो आप इसे भी बाय कर सकते हैं, जो कि दस रुपये फिट के हिसाब से है। दोस्तों, ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब रखिए और दोस्तों, इस वीडियो को भी एक आप लाइक कर दीजिए और बेल आइकन ऑन करके चैनल को सब्सक्राइब रखिए। दोस्तों, ऐसी वीडियो बनाने में बहुत ही टाइम लगता है, तो आपका बस कुछ टाइम नहीं लगेगा, बस आपको ये रेड कलर का जो सब्सक्राइब बटन है नीचे उसको काला कर देना है और बेल आइकन आल पे सिलेक्ट कर लेना ताकि आप हमारी ऐसी वीडियो कोई भी मिस ना कर सकें। तो देख सकते हैं अब इसको तार से इसकी सिलाई की जा रही है ताकि इसे अच्छे से मजबूती मिल जाए। अब हमारी जो है कि Money plant की स्टिक तैयार हो गई है नारियल की। तो ये दस रुपये फीट के हिसाब से तैयार हुई है। तो आप देख सकते हैं कितनी ही अच्छे से इसे सिलाई की जा रही है। देख सकते हैं अभी अभी इसको एक बार रोल कर लिया गया है ताकि ये अपने जगह पे अच्छे से एडजस्ट हो जाए। आप देख सकते हैं ये तैयार है मोस ओ सॉरी ये है नारियल की स्टिक तैयार हो गई है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी एक लाइक ज़रूर कीजिए और दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल पे। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो हम लाएंगे इन गमलों पे, तो चैनल को सब्सक्राइब रखेंगे जब भी आपको ये वीडियो देखने को मिलेगी। तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी बागवानी का भी ख्याल रखिए। जल्दी आपसे मुलाकात होती है, तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद।